हेलो दोस्तों, जीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम इस तरह की एलईडी स्ट्रिप वाली झालर जो है इसको repair करना सीखने वाले हैं। तो यहाँ पे इस तरह की झालर जो है ये मल्टी फंक्शन होती है, इसमें कई तरह के अलग अलग फंक्शन से ये जो है झालर की एलईडी जो है वो जलती है। वो किस वजह से जलती है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसमें एक ड्राइवर यूज़ होता है जिसमें प्रोग्राम जो होते हैं वो होते हैं और यहाँ पे एक की होती है ड्राइवर में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस ड्राइवर में एक की होती है, इस साइड में आप देख पा रहे हैं। तो इस की को प्रेस करके हम इसमें अलग अलग फंक्शन जो है उनको एक्टिवेट कर पाते हैं। तो यहाँ पे इस तरह की झालर में दो तरह की कमियाँ आती हैं। पहली कमी हमारी एलईडी स्ट्रिप की वजह से होती है और दूसरी कमी जो है वो हमारे ड्राइवर की वजह से होती है। तो एलईडी स्ट्रिप की जो कमियाँ हैं वो मैं वीडियो के लास्ट में आपको समझाऊंगा। यहाँ पे पहले हम ड्राइवर के विषय में बात करते हैं। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि ये झालर जो है कुछ इस तरह की होती है और इसमें काफ़ी सारी अलग अलग कलर्स की एलईडी जो है ये लगी होती है और काफ़ी ब्राइटनेस के साथ ये जो झालर है ये ग्लो करती है। तो यहाँ पे इसके ड्राइवर में जब कमी आती है तो ऐसी स्थिति में हमको कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे ड्राइवर में जब कमियाँ आती हैं तो उसमें से पहली एक कमी है कि हमारा ड्राइवर बिल्कुल डेड कंडीशन शो करेगा, यानी झालर जलेगी ही नहीं। दूसरी कमी, दूसरी कमी में क्या होता है कि हमारी एलईडीज जो झालर में लगी हैं ये सारी एलईडीज जलेंगी इसकी, लेकिन कोई भी फंक्शन जो है वो नहीं काम करेगा। यहाँ पे हम की प्रेस करेंगे लेकिन हमारी जो झालर की एलईडीज हैं वो कोई भी फंक्शन जो है उसके अनुसार नहीं जलेंगी, लगातार वो सारी जलती रहेंगी। तीसरी कमी, हमारी जो झालर है उसमें आधी एलईडीज जलेंगी लेकिन आधी नहीं जलेंगी। तो इस कमी को कैसे दूर करेंगे? तो ड्राइवर जो है आप देख पा रहे हैं ड्राइवर के अंदर कुछ इस तरह का आपको सर्किट बोर्ड मिलेगा। बैक साइड में भी आप देख पाएंगे इस तरीके के इसमें कंपोनेंट्स लगे होते हैं और इन कंपोनेंट्स में से कौन सा कंपोनेंट खराब होता है मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे ये झालर है, इस झालर में क्या कमी है कि ये झालर हमारी सारी एलईडीज जलती रहती है लेकिन कोई भी फंक्शन जो है वो काम नहीं कर रहा है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मैं इस झालर को लगा दिया है और यहाँ पे मैं इसकी कीज़ जो है इनको प्रेस करता हूँ लेकिन कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। यहाँ हमारी झालर की सारी एलईडीज लगातार जले जा रही हैं। तो यहाँ पे ये जो कमी है, ये कमी जो है इसकी वजह क्या है ये भी हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। साथ ही इसमें जो जो कमियां होंगी वो आप सारी की सारी कमियां जो है इसमें दूर कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं इस ड्राइवर को जो है खोल के आपको दिखाता हूँ। ये ड्राइवर जो है मैंने पहले से ही खोला हुआ है, हालांकि ये सील्ड पैक होता है, वाटर प्रूफ टाइप में पैकिंग होती है इसकी। तो यहाँ पे मैंने इसके कवर जो है इनको निकाल दिया है और यहाँ पे आप इसका सर्किट बोर्ड देख पाएंगे। ये इसका सर्किट बोर्ड है और यहाँ पे कुछ कंपोनेंट हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये तो हमारा स्विच हो गया, जो फंक्शन एक्टिवेट करते हैं वो इसी स्विच की वजह से एक्टिवेट होते हैं। यहाँ पे एक इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर लगा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे एक जेनर डायोड लगा हुआ है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो है ये एक कंपोनेंट है बी टी एक सौ छत्तीस, जैसा कि फैन रेगुलेटर में लगा होता है उसी तरीके से ये जो है बी टी एक सौ इकतीस है। तो यहाँ पे जो 131 कंपोनेंट है इसकी जगह पे 134 भी लगा हो सकता है। इसके अलावा यहाँ पे ये प्रोग्रामिंग आईसी है इसकी। इसके अलावा कुछ रेजिस्टेंस आप देख पा रहे हैं और यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस लगी हुई है। इसके अलावा एक पीएफ लगा है, एक डायोड लगा है। तो सर्किट में कंपोनेंट जो है वो अलग अलग हो सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसमें अलग अलग कंपोनेंट जो है अलग तरह से लगे हो सकते हैं, लेकिन जो सर्किट की डिजाइनिंग होती है वो सेम होती है। तो यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं एक डायोड लगा है, बाकी ये रेजिस्टेंस लगी हुई है और दो आप यहाँ पे ये पीएफ कैपेसिटर देख पा रहे हैं, एक इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर देख पा रहे हैं। तो इसी तरीके से इसमें भी कंपोनेंट लगे हैं।
अब कमी जो है इसमें क्या है, यहाँ पे ये लगातार जल रही है, तो यहाँ पे ये जो ट्राइक लगा हुआ है बी टी एक सौ इकतीस, तो ये खराब हो गया है, ये खराब हो गया। मैं इसको आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ, आप यहाँ पे देख पाएंगे इसके नीचे जो है यहाँ पे आप कार्बन देख पा रहे हैं और ये यहाँ पे पॉप हो गया है, शायद आपको दिख पा रहा है, यहाँ पे आप देखेंगे गौर से तो ये यहाँ से पॉप हुआ है। तो ये ही ज़्यादातर ख़राब होता है। ये ख़राब होने की वजह क्या होती है, ये ख़राब होने की दो वजह होती है। पहली वजह हाई वोल्टेज आ जाता है, ऐसी कंडीशन में ख़राब हो सकता है, लेकिन ऐसा बहुत रेयर केस में होता है। मेनली क्या है, प्रॉब्लम की वजह जो है मेन ये होती है कि जब भी हम झालर को लगाते हैं कहीं पे, इस झालर को हमें लगाना है, ऐसी स्थिति में अगर इसके जो आउटपुट के वायर्स हैं ये अगर आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, टच हो जाते हैं, यानी शॉर्ट सर्किट हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में हमारा बी टी एक सौ इकतीस या एक सौ चौंतीस या एक सौ छत्तीस जो है ये हमारा खराब हो जाता है। ये शॉर्ट होने की वजह से ये हमारा डैमेज हो जाता है। तो सीधी सी बात है, हमको बी टी एक सौ छत्तीस जो है इसको चेंज कर देना है और इसके बाद हमारी झालर जो है ये ठीक हो जाती है। ज़्यादातर ऐसी ही कंडीशन रहती है। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको ये जो है पूरा करके दिखाऊंगा, चेंज करके दिखाऊंगा, जिससे कि आपको बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको एक बार फिर से टेस्ट करा देता हूँ। आप यहाँ पे देख पाएंगे झालर हमारी लगातार जल रही है, कोई भी फंक्शन इसमें नहीं है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं बिल्कुल कोई भी फंक्शन इसमें वर्क नहीं कर रहा है और झालर हमारी लगातार जल रही है। तो चलिए मैं इसका जो बी टी एक सौ इकतीस है इसको निकाल देता हूँ और इसकी जगह पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हमें जो है एक बी टी एक सौ छत्तीस या एक सौ चौंतीस लगाने के लिए जगह भी दी गई है। तो इस जगह पे मैं बी टी एक सौ छत्तीस जो है वो लगाऊंगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बी टी एक सौ छत्तीस है ये, शायद आपको दिख पा रहा है। और बी टी एक सौ इकतीस और बी टी एक सौ छत्तीस की जो पिन आउट है वो अलग अलग होती है। मैं यहाँ पे आपको पिन आउट थोड़ी सी बता देता हूँ जिससे कि कंफ्यूजन ना रहे। अगर ये स्पेस नहीं दिया गया है बी टी एक सौ छत्तीस लगाने के लिए तो आप इसकी जगह पे ही कैसे लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पिन आउट्स, इसमें तीन लेग्स हैं। पहली लेग जो है ये टी वन है और इसके बाद जो सेंटर की लेग है ये गेट पिन है और फिर इसके बाद तीसरी लेग जो है इसमें टी टू है। लेकिन बी टी एक सौ छत्तीस में क्या होता है, बी टी एक सौ छत्तीस में अलग तरह से इसकी लेग्स का जो पिन आउट होता है। आप पहली लेग जो है ये टी वन है, सेकंड लेग टी टू है और थर्ड लेग जो है ये गेट पिन है। तो यहाँ पे गेट पिन इसमें साइड में है, उसमें सेंटर में है, तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना है। तो चलिए मैं ये जो इसमें बी टी एक सौ इकतीस लगा हुआ है डैमेज हो चुका है, चूंकि यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा ये पॉप हुआ है, तो मैं इसको निकाल के और फिर ये जो है बी टी एक सौ छत्तीस लगा के और फिर आपको टेस्ट कराता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं जो बी टी एक सौ इकतीस है इसको निकालता हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इसको निकालने के बाद हमारा जो बी टी एक सौ छत्तीस है उसको हम प्लेस करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये हमने बी टी एक सौ इकतीस जो है इसको निकाल दिया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, शायद आपको क्लियर हो रहा हो, इसमें मेंशन है बी टी एक सौ इकतीस और सिक्स हंड्रेड सी। तो यहाँ पे इसकी जगह पे हम बी टी एक सौ छत्तीस जो है इसको प्लेस करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये हमारा बी टी एक सौ छत्तीस है और इसको हम इसकी जगह पे प्लेस कर देते हैं। फिर मैं आपको यहाँ पे जो है इसको चालू करके दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने बी टी एक सौ छत्तीस जो है इसको लगा दिया है और इसको नीचे की साइड फोल्ड कर दिया है। फोल्ड क्यों किया है, क्योंकि ये हमारी जो इसके ऊपर का कवर है इस कवर में कहीं भी जो है टच ना हो और ये प्रॉपर तरीके से अंदर आसानी से आ जाए। और यहाँ पे इसको हमें लगाने के बाद अब हम इसको टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये प्लग जो है मैं इसमें लगाता हूँ, तो यहाँ पे अब इसमें फंक्शन जो है आप देख पा रहे हैं एक्टिवेट हो चुके हैं और ये प्रॉपर तरीके से जो ड्राइवर है वर्क कर रहा है। तो चलिए इसको पैक करके मैं इसके फंक्शन आपको सारे टेस्ट करा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने इसको प्रॉपर तरीके से प्लेस कर दिया है और अब हम इसको टेस्ट करते हैं। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मैं जो है इसका प्लग जो है थोड़ा सा लूज है, तो यहाँ पे प्लग मैंने लगाया है। अब हम इसके फंक्शन जो है उसको टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये अलग अलग फंक्शन जो है उस तरीके से ये प्रॉपर वर्क कर रहे हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और ये जो ड्राइवर है ये हमारा ठीक हो चुका है। इस तरीके से आप आसानी से इस ड्राइवर को जो है ठीक कर सकते हैं। बी टी एक सौ छत्तीस जो है इसमें आप लगा सकते हैं। अगर बी टी एक सौ चौंतीस मिल जाता है तो आप एक सौ चौंतीस भी लगा सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं प्रॉपर तरीके से ये झालर जो है अब हमारी वर्क कर रही है। तो ये तो हो गई बात हमारे ड्राइवर में जो कमी है उसको ठीक करने की। अब बात करते हैं कि इसकी एलईडी स्ट्रिप में अगर कमी आती है तो उसको हम कैसे repair करेंगे। तो वहाँ पे आपको ब्रिज वाला इस तरह का ड्राइवर लेना है। ब्रिज वाला ड्राइवर मैं आपको अंदर से दिखा देता हूँ किस तरीके का होता है। यहाँ पे इस ड्राइवर को भी आप देख पाएंगे। मैं इसको ओपन करता हूँ, यहाँ पे इस तरीके से मैं इसको ओपन करने की कोशिश करता हूँ। ये ओपन हो जाएगा तो हम इसको भी देख पाएंगे कि इसके अंदर क्या होता है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसमें एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ है, ब्रिज लगा हुआ है और ब्रिज के एसी पॉइंट, सेंटर के दोनों पॉइंट जो है ये एसी इनपुट के पॉइंट होते हैं, तो ये हमारे मेन सप्लाई में लग जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये हमारी झालर में चले जाते हैं डीसी वाले पॉइंट। तो इस तरह का अगर हम ड्राइवर इस झालर में यूज़ करते हैं तो आधी एलईडी जलेंगी और आधी नहीं जलेंगी। मैं आपको यहाँ पे इस चीज़ को भी टेस्ट करा देता हूँ जिससे कि कन्फ्यूजन न रहे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे मैं इस तरीके से इसको लगाता हूँ और इसके बाद मैं ये ड्राइवर जो है इसको सप्लाई देता हूँ और हम इसको देखते हैं। तो आप देखेंगे कि आधी झालर जल रही है, आधी नहीं जल रही है। यहाँ पे ये एलईडीज हमारी नहीं ग्लो कर रही हैं, इसके बाद ये ग्लो कर रही हैं, इसके बाद ये नहीं ग्लो कर रही हैं। तो यहाँ पे ए, मैंने आपको दिखाया कि इसमें आधी एलईडीज जल रही हैं और आधी नहीं जल रही हैं। पहला एक ये ग्रुप जल रहा है, फिर इसके बाद ये नहीं जल रहा है, फिर ये जल रहा है, फिर ये नहीं जल रहा है। तो यहाँ पे ए, इसमें क्या है कि ए, इसको सिंपली आप बिल्कुल आसानी से इसको repair कर पाएंगे जब आपकी इसमें शॉर्टिंग हो जाती है या कोई सेक्शन नहीं जल रहा है और कहीं अंदर से वायर जो है ब्रेक हो गए। तो इसमें कई सारे सेक्शन होते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ से हम देखते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कहीं कोई जो है ज्वाइंट हमको नहीं दिख रहा है, लेकिन आगे अभी हम चलेंगे और आगे चलेंगे। यहाँ तक हम आ गए, यहाँ तक हमें कोई ज्वाइंट नहीं दिखाई दिया यहाँ तक। अब इसके बाद आगे आप यहाँ पे देखेंगे कि इस जगह पे एक ज्वाइंट है, तो हम क्या करते हैं कि इस जगह से कट कर सकते हैं और कट करने के बाद यहाँ से हम जो सप्लाई है अपनी दे सकते हैं। इसके बाद अगर ये सेक्शन में अगर कोई फॉल्ट है तो हमारा जो एलईडी स्ट्रिप है यहाँ पे जब हम कट करके इसके आगे से सप्लाई देंगे तो प्रॉपरली हमारी जो एलईडी स्ट्रिप है वो वर्क करने लगेगी और उस झालर को हम दोबारा से उपयोग कर पाएंगे। ये बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस मैंने आपको बताया है कि अगर कोई सेक्शन अगर हमारा फॉल्ट कर रहा है, अंदर से वायर जो है वो ख़राब हो गए हैं, अंदर से ब्रेक हो गए हैं, खिंच गए हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप इसके जो अलग अलग सेक्शन है उनको मैनुअली देख सकते हैं और बाकी एक सेक्शन कट करने के बाद आप सप्लाई देके देखिए तो ये एलईडी स्ट्रिप जो है ये वर्क करने लगेगी। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको इस तरह की झालर और इसके ड्राइवर को repair करने की जानकारी जो है वो मिली होगी। आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.